कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी लेकिन मुझे रियलाइज हो गया कि जब हम दोनों इकट्ठे थे ना।
So hello guys welcome back to my channel तो फाइनली बादशाह को समझ आ गई कि अब पापा से सॉरी बोल देना चाहिए। तो उसने अपोलोजाइज कर दिया है पूरे लाइव शो के अंदर, जो कि तुम लोग ने अब तक तो देख ही लिया होगा, जिसमें उसने ये सब कहा है।
मुझे रियलाइज हो गया कि जब हम दोनों इकट्ठे थे ना जोड़ने वाले बहुत कम थे तोड़ने वाले बहुत मिले।
हाँ कि यार बाप से बेटा कितने दिन दूर रह सकता है। मुझे क्या लगता है ना, अब ये जो ग्रजेस पूरी कर रहा है कि मैंने एक बंदे से ग्रजेस रख रखे थे और ये सब, ये चाह रहा है HONEY SINGH के साथ कोलैब करना, क्योंकि इसकी बातों में ही पता लग रहा है भाई ये स्कैम है। कह रहा है हम लोग जब साथ में थे तो क्या थे, तोड़ने वाले बहुत थे, जोड़ने वाले। अरे चल यूँ बोलना कि किसी का तो कम बैक हो गया लेकिन तेरा ही नहीं हो पा रहा। और सॉरी कम बैक तो उनका होता है ना जो पहले से कुछ होते हैं, तू तो कभी कुछ था ही नहीं ना, जाके लिरिक्स लिख। तो जो ये बादशाह लाइव शो पे रोया है वो उन्हीं लोग को रियल लग रहा है जिनको नेहा कक्कड़ का इंडियन आइडल में रोना रियल लगता है। किसी ने पूछा एक था राजा एल्बम कैसी लगी, मैंने बोला बादशाह के नाम से शाह हटा दो, वैसी ही लगी। तो कुल मिला के मैं तो यही कहूँगा कि भाई HONEY SINGH के साथ नहीं आना चाहिए इसका कोई कोलैब, ये बस फेम खाने के लिए आया है HONEY SINGH की और कुछ नहीं। क्योंकि अभी कुछ महीने पहले इसने ट्रोल किया था कमबैक को लेके, गाने तक में बोल दिया था। और बाकी कुछ भी हो लेकिन इंसान थोड़ी बदलेगा, ये इंसान तो ये वही रहेगा ना, जियान। तो आप लोग क्या चाहते हो कमेंट में बताओ। HONEY SINGH और बादशाह का कोलैब अगर तुम लोग को देखना है तो कमेंट में लिखो, क्योंकि मुझे तो जो इसकी ये अपोलॉजी लगी है वो इतनी रियल लगी है जितना कि किंग का एक्सेंट था। और भाई इतने बड़े बड़े एलिगेशंस लगा दिए पहले तो HONEY SINGH के ऊपर, और अब ये बोल रहा है कि ठीक है भाई मेरी गलती थी, ग्रजेस थे। भाई तूने कितने बड़े बड़े एलिगेशंस लगा दिए, वो तो देख उस बंदे ने कभी ऐसा रिप्लाई नहीं दिया डायरेक्ट, और तुमने डायरेक्ट बोली हर बार चीजें। I don't think कि HONEY SINGH को अब इस चीज को एक्सेप्ट करना चाहिए। मैं क्योंकि हनी पाजी की बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ और मैं नहीं चाहता कि इस पांडे जियान के पास आए। देख लो भाई मुझे तो अच्छा नहीं लगेगा बिल्कुल भी। और अगर तुम इस चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर इनका कोलैब आया तो वो भी हम रिएक्ट करेंगे, जो कि मैं करना नहीं चाहता हूँ लेकिन करना तो पड़ेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।